नमस्कार, आप देख रहे हैं GOV News. तो दोस्तों, वक्त हो गया है दिन भर की बड़ी खबरों को जानने का। तो उससे पहले अगर आपने अभी तक GOV News को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से जाकर GOV News को सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर दीजिए।
मध्य प्रदेश की शिवराज सरकार का बड़ा फैसला, एक्सपायरी डेट की दवाई बेचने की सजा को तीन साल से बढ़ाकर पाँच साल किया। जी हां, भारत में कोरोना महामारी का प्रकोप पूरी तरह से कम नहीं हुआ है। इसी बीच मिलावट को लेकर मध्य प्रदेश की शिवराज सरकार ने बड़ा फैसला लिया है। आपको बता दें कि राज्य की भाजपा सरकार ने सीएम शिवराज सिंह चौहान की अध्यक्षता में हुई बैठक में खाद्य सुरक्षा कानून में संशोधन करने पर मुहर लगाई है। इस फैसले की जानकारी सूबे के गृह मंत्री नरोत्तम मिश्रा ने दी है। उन्होंने कहा कि एक्सपायरी डेट की दवाओं की बिक्री करने पर अब तीन की बजाय पाँच साल की सजा होगी। गृहमंत्री नरोत्तम मिश्रा ने कहा कि मध्य प्रदेश की सरकार मिलावट पर कसावट के लिए कटिबद्ध है। कुछ क्षेत्रों से खबर आ रही है कि कोविड 19 वैक्सीन में मिलावट हो सकती है और ग्वालियर में प्लाज्मा में मिलावट की जानकारी मिली है। इसलिए सरकार मिलावट करने पर तीन साल की सजा के प्रावधान को आजीवन कारावास में बदलने जा रही है। उन्होंने कहा कि एक्सपायरी दवाई बेचने पर पाँच साल की सजा का प्रावधान करने के प्रस्ताव को कैबिनेट द्वारा मंजूरी मिली है। PM Modi ने कहा, एएमयू के पढ़े हुए लोग दुनिया में हर जगह भारत की संस्कृति का प्रतिनिधित्व करते हैं। जी हां, अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी का शताब्दी कार्यक्रम शुरू होने के बाद प्रधानमंत्री narendra modi ने अपना संबोधन शुरू किया। PM Modi ने इस दौरान डाक टिकट भी जारी किया। उन्होंने वाइस चांसलर की तरफ से यूनिवर्सिटी का दौरा करने का भी निमंत्रण दिया है। आपको बता दें कि PM Modi ने अपने संबोधन में कहा कि देश का इतिहास एएमयू की दीवारों में है। साथ ही एएमयू के पढ़े हुए लोग दुनिया में हर जगह भारत की संस्कृति का प्रतिनिधित्व करते हैं। प्रधानमंत्री narendra modi ने कहा कि आज एएमयू से तालीम लेकर निकले सारे लोग भारत के सर्वश्रेष्ठ स्थानों पर ही नहीं बल्कि दुनिया के सैकड़ों देशों में छाए हुए हैं। एएमयू के पढ़े हुए लोग दुनिया में कहीं भी हो भारत की संस्कृति का प्रतिनिधित्व करते हैं। गृहमंत्री अमित शाह 12 जनवरी को फिर जाएंगे पश्चिम बंगाल। जी हां, पश्चिम बंगाल के विधानसभा चुनाव से पहले सियासी हलचल तेज हो गई है। सीएम ममता बनर्जी का किला ध्वस्त करने के लिए भारतीय जनता पार्टी ने पूरी ताकत झोंक दी है, तो दूसरी तरफ ममता बनर्जी बीजेपी को पटकनी देने की हर मुमकिन विकल्प तलाशने में जुटी हुई हैं। पश्चिम बंगाल की कमान बीजेपी की तरफ से गृह मंत्री अमित शाह के हाथों में है। इसी बीच एक बार फिर अमित शाह पश्चिम बंगाल का दौरा करने वाले हैं। रिपोर्ट के मुताबिक अमित शाह 12 जनवरी को स्वामी विवेकानंद की जयंती के मौके पर बंगाल जाएंगे। इस दौरान अमित शाह हावड़ा के डुमुरजला के पार्टी के नेताओं के साथ एक मीटिंग करेंगे। रिपोर्ट के मुताबिक अमित शाह 12 जनवरी के दौरे के दिन तृणमूल कांग्रेस के विधायक, पार्षद और अन्य नेता भारतीय जनता पार्टी ज्वाइन कर सकते हैं। इससे पहले अमित शाह के 19 और 20 दिसंबर के दौरे पर वे गए थे। इस दौरान तृणमूल कांग्रेस के दिग्गज नेता सुवेंदु ने पार्टी को छोड़कर बीजेपी का दामन थाम लिया। कोविड 19 के नए स्ट्रेन को लेकर उत्तर प्रदेश अलर्ट, सीएम योगी ने अधिकारियों को दिए ये आदेश। जी हां, उत्तर प्रदेश सरकार ने ब्रिटेन में कोरोना महामारी के एक नए स्ट्रेन के सामने आने के बाद राज्य में अलर्ट जारी कर दिया है। सूचना के अतिरिक्त मुख्य सचिव नवनीत सहगल ने कहा कि सरकार स्थिति की बारीकी से निगरानी कर रही है। उन्होंने कहा कि एहतियात के तौर पर केंद्र सरकार ने ब्रिटेन की सभी फ्लाइट्स को रोक दी हैं। साथ ही उत्तर प्रदेश सरकार भी स्थिति पर नज़र रख रही है। हम लोगों से अपील करते हैं कि वे सुरक्षा उपायों का पूरी तरह से पालन करते रहें। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने अधिकारियों को तेजी से परीक्षण करने, ट्रैकिंग करने और उपचार जारी रखने का निर्देश दिया है। साथ ही कहा है कि सुरक्षा प्रोटोकॉल सुनिश्चित करने में कोई ढिलाई नहीं होनी चाहिए। Kisan आंदोलन से अब तक चौदह हजार करोड़ रुपए के व्यापार का हुआ नुकसान। जी हां, कृषि कानूनों को लेकर दिल्ली की सीमाओं पर प्रदर्शन लगातार जारी है। ऐसे में व्यापारियों का संगठन कैट द्वारा कहा गया है कि इस आंदोलन से दिल्ली, हरियाणा, राजस्थान एवं उत्तर प्रदेश के क्षेत्रों में अब तक लगभग चौदह हजार करोड़ रुपए का व्यापार का बड़ा नुकसान हुआ है। कैट ने इस मामले को लेकर Kisan नेताओं एवं केंद्र सरकार से आग्रह किया है कि बातचीत के द्वारा इस मसले को तुरंत सुलझा लिया जाए। वहीं सर्वोच्च न्यायालय ने भी अनुरोध किया है कि व्यापारियों एवं अन्य लोगों की परेशानियों को देखते हुए सर्वोच्च न्यायालय की वैकेशन बेंच इस मामले की तुरंत सुनवाई की तारीख सुनिश्चित करे। Confederation of All India Traders यानी कैट के राष्ट्रीय महामंत्री प्रवीण खंडेलवाल ने अनुमान लगाते हुए कहा कि आंदोलन के कारण लगभग 20 प्रतिशत ट्रक देश के अन्य राज्यों से सामान दिल्ली नहीं ला पा रहे हैं, जिसके कारण दिल्ली से अन्य राज्यों को भेजे जाने वाले सामान पर भी विपरीत असर पड़ा है। कैट के अनुसार दिल्ली में प्रतिदिन लगभग पचास हजार ट्रक देश भर के विभिन्न राज्यों से सामान लेकर दिल्ली में आते हैं। लगभग तीस हजार ट्रक प्रतिदिन दिल्ली से बाहर अन्य राज्यों के लिए सामान लेकर जाते हैं। फिलहाल दिल्ली में आवश्यक वस्तुओं सहित अन्य वस्तुओं की कोई किल्लत नहीं है।